हेलो दोस्तों, welcome to educational hub. दोस्तों इस वीडियो के अंदर में बहुत स्पेशल वीडियो है, प्लीज़ इसको ध्यान से देखना। Vitiligo के बारे में बात करेंगे। Vitiligo सफ़ेद दाग जो वाइट वाइट पैचेज हो जाते हैं, इसमें gamca medical से क्या संबंध है? अगर आप gamca medical कराने के लिए जाते हो, GCC में GCC में काम करना है आपको, gamca medical आप कराने के लिए जाते हो, लेकिन आपको ये प्रॉब्लम है, vitiligo है, आपको सफ़ेद दाग है, स्किन पे वाइट वाइट पैचेज है, हाथों पे चेहरों पे है, तो क्या आपका मेडिकल Fit हो जाएगा? बहुत दिनों से लोग परेशान थे, पूछना चाह रहे थे मुझसे, लेकिन मैं नहीं इसका जवाब दे पा रहा था क्योंकि सही जानकारी मेरे पास भी नहीं थी, क्योंकि इसकी इन्फॉर्मेशन gamca medical website पर भी नहीं है और ना ही आप किसी यूट्यूब पे, पूरे यूट्यूब की बात कर रहा हूँ, किसी वीडियो में सही से इसको आइडेंटिफाई किया गया है कि gamca medical vitiligo के बारे में वीडियो बहुत सारा है, लेकिन gamca medical में क्या एक्सेप्टेबल है, gamca medical Unfit हो जाएगा या Fit होगा अगर किसी को ये प्रॉब्लम है सफ़ेद दाग vitiligo. तो इसीलिए मैं सही जानकारी लेकर आया हूँ, बिल्कुल जेन्युइन और शुद्ध जानकारी। कुछ जानकारियाँ ऐसी हैं सिर्फ जो मेरे चैनल पे मिलती है, पूरे आप यूट्यूब पे अभी भी आप सर्च कर कर देख सकते हैं gamca medical में vitiligo का अगर प्रॉब्लम है किसी को, इस पे कोई वीडियो है क्या जेन्युइन, नहीं दिखेगा आपको ज़्यादा, ठीक है। तो इसीलिए मैं आपको लेकर आया हूँ ताकि लोग समझ पाएँ, इसको सीख पाएँ, इसको जान पाएँ और किसी एजेंट के या कोई सेटिंग के चक्कर में न पड़ के अपने जीवन को बर्बाद ना करें। दोस्तों आइए दोस्तों शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। सही जानकारी अगर आपको चाहिए, सही इन्फॉर्मेशन अगर आपको चाहिए करियर के रिगार्डिंग, gamca medical के रिगार्डिंग, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरे telegram channel पर जुड़ जाइए जो कि लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ जाकर ज्वाइन कर लीजिए। सारी इन्फॉर्मेशन, सारी वैकेंसीज, सब कुछ गाइडलाइंस टाइम टू टाइम आपको मिलते रहेंगे दोस्तों। हेलो दोस्तों, मेरा नाम शहाब शाकिब है और मैं इसी तरह की वीडियो बनाता हूँ जॉब के रिगार्डिंग, gamca medical के रिगार्डिंग, करियर के रिगार्डिंग। दोस्तों दोस्तों vitiligo के बारे में मैंने पूछा, डायरेक्टली जाकर हॉस्पिटल में पता किया, हॉस्पिटल कौन सा, gamca medical centre में। उन्होंने सीधा मना कर दिया कि मेडिकल Unfit हो जाएगा, ये एक्सेप्टेबल नहीं है, किसी भी एंगल से एक्सेप्टेबल नहीं है। और उन्होंने ज़्यादा, मैं भी ज़्यादा नहीं बात किया, सीधा उन्होंने बोला कि जी नहीं, ये एक्सेप्टेबल नहीं है, gamca medical Unfit हो जाता है। लेकिन इससे पहले आप इस वीडियो को बंद करें, कट करें, एक चीज़ आपको समझना होगा। मैं खुद सऊदी में रहा हूँ, कुवैत में रहा हूँ, ओमान में रहा हूँ, दुबई में रहा हूँ, शायद GCC के कोई ऐसी कंट्री नहीं है जहाँ मैं नहीं रहा हूँ, ठीक है। इस, इस प्रोफेशन से मैं भी जहाँ आप जाना चाह रहे हो मैं जा चुका हूँ, लेकिन वहाँ पर भी vitiligo के प्रॉब्लम, सफ़ेद दाग वाले आदमी वहाँ काम करते हुए दिख जाते हैं और बहुत सारी कंपनी में है, तो वो कैसे हो गया, इस पर थोड़ा सा क्लैरिफिकेशन ज़रूरी है, क्योंकि आपको फिर कन्फ्यूज़न होगा कि भाई आपके जानने वाले तो ये सफ़ेद दाग है उनको, लेकिन फिर भी काम कर रही है, कैसे होगा। कहीं आप ये ना समझें कि ये मैं झूठा आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, नहीं, ये gamca medical वाले भी सही हैं और वो भी सही है। होता क्या है, बहुत पहले वो GCC चले गए और वहाँ पे गए, उस वक्त उनको vitiligo और सफ़ेद दाग की समस्या नहीं थी, प्रॉब्लम नहीं थी।
तो वो चले गए। लेकिन एक ही कंपनी में उन्होंने बहुत लंबे समय से काम किया और छुट्टी लीव पे आ रहे हैं, दो साल पे जा रहे हैं, आ रहे हैं, जा रहे हैं, तो ऐसे में कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जब भी new visa, employment visa, new employment visa याद रखना, जब भी स्टाम्प होगा तो आपको Gamca medical Process से आपको गुजरना होगा। अगर आप सऊदी से या कुवैत से छुट्टी आ जा रहे हैं तो Gamca medical कराने की ज़रूरत नहीं होती है, जैसे कि आपको भी मालूम है। लेकिन पहले आप चले गए हैं और एक ही कंपनी में आप टाइम दे रहे हैं तो ऐसे में आपको Gamca medical की ज़रूरत नहीं होती है और vitiligo की समस्या है तब भी कोई दिक्कत नहीं, आप काम कर सकते हैं। लेकिन जो नए वीज़ा पे जाना चाहते हैं, नए एम्प्लॉयमेंट वीज़ा पे, उन्हें Gamca medical चाहिए ही चाहिए और vitiligo की समस्या है तो Gamca medical एक्सेप्ट नहीं करती है। That's it, ये फाइनल उत्तर है। I think ये आपका क्लियर हो गया होगा। अगर इससे जुड़ा और भी कुछ कन्फ्यूजन्स है तो मेरे कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं हमेशा आप लोगों को एक सही और जेन्युइन जानकारी लेकर आता हूं और देने की कोशिश करता हूं। दोस्तों दोस्तों मेरे telegram channel को बिल्कुल ज्वाइन कर लेना और इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे दबा देना ताकि सारे नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे दोस्तों।